नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव। आज की वीडियो में हम बात करेंगे वर्डेनाफिल टैबलेट के बारे में। सिल्डेनाफिल टैबलेट कैसे काम करती है, टडालाफिल कैसे काम करती है, सिल्डेना और टडाला में कौन सी बेहतर है, ये सारी वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। एक सीरीज है जो मैं सिल्डेनाफिल, टडालाफिल, अवानाफिल और वर्डेनाफिल के ऊपर लेकर के आ रहा हूँ। डेपोक्सिटाइन कैसे काम करती है, सारी आपको जानकारी इन वीडियोज़ में मिलेगी। तो डिस्क्रिप्शन को आप चेक करते रहें, वहाँ पर वीडियो आपको ज़रूर मिलेंगी। सिल्डेनाफिल टैबलेट आई थी 1998 में वियाग्रा के नाम से, बड़ी फेमस थी, फाइजर कंपनी ने बनाई थी, धुआं उठा दिया था, बहुत बिकी थी। अब इसको टक्कर देने के लिए 2003 अगस्त में एक टैबलेट आती है वर्डेनाफिल, यूएस एफडीए द्वारा अप्रूव्ड है ये, 2003 में अप्रूव्ड हुई थी। ये 2.5 mg में, 5 mg में, 10 mg में और 20 mg में मिलती है। लेविट्रा के नाम से मिलती है, बड़ी फेमस है, स्टेक्सिन के नाम से मिलती है और ईडाफिल के नाम से मिल जाती है। हालांकि इसका इस्तेमाल इंडिया में कम होता है, बहुत कम नाम मात्र के लिए, कोई जानकार है, कोई विदेश से मंगा कर इस्तेमाल कर रहा है तो कहता नहीं हूँ, अदरवाइज ये विदेशों में ही इस्तेमाल की जाती है, इंडिया में नहीं इस्तेमाल की जाती है। प्रिस्क्रिप्शन medicine है, डॉक्टर की सलाह पर ही दी जाती है, ऐसा नहीं कि कहीं से भी उठा करके खा ली। हालांकि मेडिकल स्टोर वाले अगर आपके जानकार हैं तो वो आपको आसानी से ये टैबलेट दे देते हैं। बात करें Dosage की, तो ये व्यक्ति की उम्र, वजन और बीमारी के अनुसार तय की जाती है। अगर आप मौज मस्ती के लिए ले रहे हैं ना तो कम मात्रा से ही शुरू करें, 2.5 से करें, 5 से करें, 10 से करें, लेकिन एकदम से 20 mg ना लें। अगर आप बीमार हैं, कोई दिक्कत है, तब आप 20 mg ले सकते हैं। अब बात करते हैं ये टैबलेट कैसे काम करती है। देखिए, हमारी जो ब्लड वेसल है पेनिस की, उसमें पाया जाता है एनओ। एनओ बनाता है सीजीएमपी। ये सीजीएमपी हमारे पेनिस में तनाव लाता है, सिंपल सी बात। लेकिन हमारे शरीर में एक एंजाइम पाया जाता है पीडी फाइव, फोस्फोडाइएस्टराज फाइव, ये सीजीएमपी को खत्म कर देता है और जहां सीजीएमपी खत्म हुआ तनाव भी खत्म हो जाएगा। तो हमें ऐसी टैबलेट खानी होती है कि जो पीडी फाइव को काम करने से रोके या उसे खत्म कर दे। ये होती है पीडी फाइव इनहिबिटर्स, यानी सिल्डेनाफिल, टडालाफिल, वर्डेनाफिल और अवानाफिल। इनका इस्तेमाल किया जाता है। इनकी सबकी सेपरेट वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अंतर कहाँ आता है सिल्डेनाफिल और वर्डेनाफिल में। देखिए, अंतर कुछ नहीं है, दो जगह अंतर है। एक तो जो इसका काम करने का तरीका है, असर है, वो जो सिल्डेनाफिल की बात करें तो 3 से 4 घंटे रहता है और वर्डेना का रहता है 4 से 5 का, बस 1 घंटे का अंतर है। वर्डेनाफिल में 1 घंटा फालतू आपको मिल जाता है। दूसरा जो एक अंतर है वो ये है कि जहां सिल्डेनाफिल 25 mg, 50 mg, 100 mg मिल रही है, वहीं वर्डेनाफिल आपको 2.5 mg, 5 mg, 10 mg और 20 mg में मिलती है। बस इतना ही अंतर है, बाकी Side Effects बिल्कुल सेम है। सिर में दर्द हो जाएगा, चक्कर आ जाएंगे, शरीर में जकड़न हो सकती है, फ्लशिंग की दिक्कत हो सकती है। फ्लशिंग का मतलब है चेहरा, नाक, कान आपके लाल हो जाते हैं गर्म होकर, ये फ्लशिंग बोलते हैं। आपने महसूस किया होगा अगर आपने ये टैबलेट खाई हो। आंखों में जलन, दर्द हो सकता है। तो ये Side Effects बिल्कुल सेम है। हार्ट के पेशेंट है, बीपी के पेशेंट है, आपको सावधानी से टैबलेट खानी होती है। तो अंतर कुछ नहीं है, अंतर बस यही है, एक जर्मन कंपनी ने तैयार की थी वर्डेनाफिल, सिल्डेनाफिल को टक्कर देने के लिए। बात कर लेते हैं सावधानियों की। देखिए, अगर आप बीपी के पेशेंट हैं, हार्ट के पेशेंट हैं, तो आप इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें।
आप अल्कोहल का इस्तेमाल कर रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, तब इसको आप इस्तेमाल ना करें। खाने के तुरंत बाद आप इसको ना लें, ये नहीं कि आपने खाना खाया तुरंत आपने खा ली, ऐसा ना करें, असर नहीं करेगी। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। लगातार इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें, ये नहीं कि रोज़ ही आप इस टैबलेट को ले रहे हैं, हफ्ते दर हफ्ते दर इसका इस्तेमाल नहीं करना है। महीने में आप चार से पाँच बार आप इसे खा सकते हैं। शुरुआत जो आपको करनी है वो कम मात्रा से ही शुरू करनी है। ये नहीं उठा करके अगर हाई पोटेंसी इसकी है ट्वेंटी एम जी तो ट्वेंटी एम जी खा ली, भाई वो बीमारी के अनुसार तय की जाती है, ऐसा नहीं कोई सी भी खा ली। आप मौज मस्ती के लिए ले रहे हैं तो कम मात्रा से शुरू करें, पाँच एम जी दस एम जी से शुरू करें। अट्ठारह साल से नीचे है तो इसका इस्तेमाल ना करें, साइड इफेक्ट ज़्यादा हो सकते हैं। अट्ठारह साल के ऊपर ही आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर कोई जानकारी अधूरी रह गई है तो क्वेश्चन आप कर सकते हैं कमेंट में आकर के। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी। अपना ध्यान रखिए। नमस्कार, धन्यवाद।